दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल बी योर मनी मेनेजर दोस्तो देश के कंद्रिये बैंक भारतिये रिजर्व बैंक यानि आरबीया इने एक और सहकारी बैंक पर प्रतिवंध लगा दिया है तो यह बैंक कौन सा है और उस बैंक के ग्राहकों को अब किस तरह से परिशानी का सामना करना पड़ेगा यह सब हम इस एपिसोड में आगे आपको बटाएंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप सबसे गुजारिस करता हूँ कि अगर अभी तक आपने इस यूटूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले साथ अपने दोस्तों रिस्तदारों जान पहचान बालों को भी इस यूटूब चैनल को शेयर करने के लिए के हैं सब्सक्राइब करने के लिए के हैं पैसों से जुड़े हुए सवाल पूछने के लिए क्यूंकि इस यूटूब चैनल के जरिए पैसों से जुड़े हुए आपक तो आर्बियाई ने महाराष्ट के कोलहापूर जिले के इच्चल करंजी इस्थित शंकर राव पुजारी नूतन नागरी सहकारी बैंक पर 13 मई 2022 के कारोबार की समाप्ति से अगले आधेश तक प्रतिबंध लगा दिया है यानि बैंक अब पावंधी के साथ कारोबार करेगा बैंक की खराब होती वितिये स्थिति के करण फिल्हाल ये पावंधी छह मईने के लिए लगाई गई है ऐसा आर्बियाई ने कहा है तो सबाल है कि इस प्रतिबंध यानि पावंधी का मतलब क्या है तो भरतिय रिजर्ब बैंक से लिखित रूप में पुर्व अनुमति लिये बिना कोई भी लोन और एडवांस ना तो देगा और नहीं उसका नभी करण करेगा यानि रिनीवल करेगा कोई निवेस नहीं करेगा निधियां उधार लेने और नई जमारासियां श्रिकार करने सही अपने उपर कोई भी दियता यानि लायवलीटी नहीं लेगा कोई भुक्तान नहीं करेगा और नहीं भुक्तान करने के लिए सहमत होगा भेले ही भुक्तान उनकी देंदालियों और दाइतमों की चुकोती से या अन्यथा सम्मंधित क्यों नहों कोई समझोता या इस तरह की कोई व्यवस्ता नहीं करेगा इसके अलाबा बैंक अपनी किसी भी संपत्ति या आस्ति को ना तो बेचेगा ना अंतरित यानि ट्रांसफर करेगा और नहीं उसका निप्टान यानि सेटल्मेंट करेगा तो यह हम बात कर रहे हैं महाराष्ट के कुलहापूर जिले के इचलकरंजी इस्तित शंकर राव पुजारी नूर्तन नागरी सहकारी बैंक के जमा कर्टाओं पर आई हुई आफ़त के बारे में तो जो सबसे बड़ी आफ़त आएगी इस प्रतिबन से वह इस बैंक के ग्राहकों पर आएगी जमा करता अब पैसा जमा नहीं कर पाएंगे भेले ही उसमें जमा करता हों कि बचत खाता हो या FD हो या RD हो या चालू खाता हो या कोई और खाता हो इसके अरबा पावंदी की शर्तों में कहा गया है कि सभी जमा करता अगले आदेश तक अपने सभी बचत खातों या चालू खातों या आने जमा खातों जैसे कि EFD, RD या कोई और डिपोजिटर स्किम में से एक भी पैसा नहीं निकाल पाएंगे. हाला कि अगर जमा करता ने बैंक से लोन लिया है तो उसकी बचत जमारासी में से लोन की EMI चुका ही जा सकती है लेकिन ये भी सर्तों के अधीन होगी ऐसा RBI ने कहा है. RBI ने आगे ये भी कहा है कि बैंक के 99.84 प्रतिसद ग्राहक DICGC यानि डिपोजिट इंसुरेंस अंड क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन इंसुरेंस स्किम के तहट कवर हैं. इस स्किम के तहट 5 लाख रुपे तक की जमारासी का बीमा किया जाता है. इसका मतलब हुआ कि बैंक का लैसेंस रद होने की स्थिती में ग्राहकों को उनके 5 लाख रुपे तक वापस मिलने की उमीद रहती है. लेकिन जिन ग्राहकों का जमा पैसा 5 लाख रुपे से ज़्य की अगिया जता है बाकी पैसा ढोप जाता है अरृवी आई की तरफ से आयां करेकनुसार इस बैंक में 5 लक रृपय से जादा जमागा ईसे अजो बहुत कम लेकिन यहां उनका पॉंच लक रृपय से ज़्यादा जमा पैसा कुछ जाएगा यानि अगर आपका पांच लाग 50,000 रुपया जमा है तो 50,000 रुपया आपका डूप जाएगा अगर बैंक का लाइसेंस रत कर दिया जता है बैंक पर तालाबंदी कर दी जाती है तब हम आपको बचा रहे हैं शंकर राव पुजारी नूतर नागरी सहकारी बैंक पर आरवी आई द्वारा लगा दारोने तक प्रतिबंद के साथ बैंकिंग कारवार करना जारी रखेगा रिजर्व बैंक परिस्तितियों के अधर पर इन निदेशों में सरेंशोधर करने पर विचार कर सकता है फिलहार ये निदेश 13 मई 2022 को कारवार की समापती से 6 मईने की अबदी के लिए लागू रहे रिजर्व बैंक के दिनाम 13 मई 2022 के इस निदेश के प्रति बैंक परिसर में प्रदर्शित की गई है तो आप अपने बैंक में विजाकर ये निदेश देख सकते हैं या फिर अपने बैंक में जाकर संबंदित अधिकारी से इस बारे में मिश्तार से बात कर सकते हैं दोस्तो किया रहा है। उसलिए saikari bank में जिनका खाता या सहकारी बैंक के खाता करवाने जा रहा है। उन्हें ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है क्योंकि पैसा आपका है और आपके ही काम आना चाहिए तो ज्यादा बेतर है खुल विलाकर कह सकते हैं कि ये दिनों bank में पैसा रखना काफे रिस्की हो गया है ना जाने कब कौन सा bank डूप जाए ना जाने कब किस bank का license RBI रद कर दे ना जाने RBI कब किस bank पर परतिबंद लगा दे और उसके बैंक खादाधाकों को पैसे निकालने पर लिमिट लगा दे काना मुश्किल है। दोस्तों RBI है, सरकार है, वितमंत्राला है, लेकिन फिर भी बैंक में रखे, अपने पैसों की सुरक्षा को लेकर आप सतर करें, क्योंकि आपके पैसों पर लुटेरों की नजर है, कब कौन पैसा लुट कर भाच जाया काना मुश्किल है, जब आपका पैसा लुट जाएगा तो पच्ताने के सिवा आपके पास कोई भी कल्प नहीं रहेगा, कई बैंकों या डी एचेफल जैसी गैर बैंकिंग वितिये कमपनियों की जमा करता हूं कि साथ ऐसा पोच्छुका है, इसलिए पैसा आपका है, उसको सुरक्षा भी आप ही कीजिए, तो वी ये और मनी मने किताब है, जो की amazon.com पर publish है, आप इसे download करके पढ़ सकते हैं, इन किताबों के links इस वीडियो के description में दिये हुए हैं, इन साथ किताबों में से 5 किताब money management पर है, यानि पैसा निवेश करके अधिक पैसा कैसे कमाएं पर अधारित है